Hello everyone and welcome back to the channel the Commerce Coach. Hopefully आप सभी लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। मैंने लेसन वन में आपको कुछ बेसिक बातें बताई company accounts के बारे में। यह हमारा पेपर नंबर ट्वेल्व ए है। हमारे पास बहुत सारे पेपर्स हैं cma inter में। बोथ ग्रुप जो बच्चे प्रिपेयर करते हैं उनके लिए मैं बता दूँ कि हमारे पास टोटल आठ सब्जेक्ट हैं। सर इसमें कोई नई बात नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन हाँ आठ सब्जेक्ट हमारे पास हैं। उसमें से लास्ट जो हमारा पेपर है वो company accounts का होता है, जिसमें से पार्ट ए है वो company accounts के लिए है एंड इसमें भी जो पार्ट बी है वो ऑडिट के लिए है। तो अभी हम लोग फोकस कर रहे हैं company accounts के ऊपर, ऑडिट वाला पोर्शन छोड़ते हुए। आपको पता है दोनों की वेटेज इक्वली है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, है ना। और लास्ट क्लास में मैंने आपको बेसिक्स कुछ बताए थे company accounts के, और मैं चाहता था कि आप उनको रिकॉल एक बार कर लें, सो that हम लोग जो ट्वेल्थ का बेस आउट पढ़ के आए हैं ना, वो हम लोगों को एकदम ऐसा क्लियर हो जाए पानी की तरह, ताकि हम लोग आने वाली चीज़ों को अच्छे से कर सकें। तो अभी ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग डायरेक्टली अपना जो रिवीजन का पार्ट है उसके ऊपर चल रहे हैं, because ये ट्वेल्थ के ही बेसिक्स हैं, इसलिए हम लोग इनको ज़्यादा डिटेल में ना करते हुए स्किप कर रहे हैं। मैंने आपको स्किप नहीं कर रहे हैं, बेसिकली बेसिकली बात क्या है कि हमें ज़रूरत ही नहीं है उसको अभी इतने डिटेल में करने की इन क्लासेस, है ना। क्लासेस में करवाने की इतनी डिटेल में ज़रूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को पता है कि इश्यू ऑफ शेयर्स कैसे होते हैं। तो आपको पता होगा इश्यू ऑफ शेयर्स कैसे होते हैं, इसलिए ही हम लोग उस टॉपिक को लीव आउट कर रहे हैं लेक्चर्स में। आपके अगर कोई डाउट आते हैं क्वेश्चन करते टाइम तो आप मेरे से उसे पूछ सकते हैं। हम लोग डायरेक्टली आज स्टार्ट करने वाले हैं forfeiture of shares. Forfeiture of shares बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये एग्जाम में आपके पूछा ही पूछा जाएगा और फास्ट ट्रैक बैच में इसका होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हालांकि जो मेरे फास्ट ट्रैक बैच होते हैं नॉर्मल, उनमें मैं Forfeiture से ही शुरू कराता हूँ, और Forfeiture में शुरू कराने के साथ साथ मैं उसमें इशू की एंट्री, क्योंकि आपको पता है कि Forfeiture डायरेक्टली क्वेश्चंस में कभी कभार डायरेक्टली होता है और कभी कभार स्टार्टिंग से होता है, तो मैं ऐसे क्वेश्चन से स्टार्ट कराता हूँ ज़्यादातर केसेस में जो इशू से हों। तो इसलिए जब हम लोग Forfeiture करेंगे तो इसमें आपको कहीं ना कहीं इशू ऑफ शेयर्स भी सीखने को मिल जाएगा। तो हर बार मैं इसी से स्टार्ट कराता हूँ, बट मैंने सोचा था इस बारी मैं एक क्लास बेसिक की लूँगा जो मैंने आपकी पहले ही ले ली है। तो आज हम लोग Forfeiture of Shares करेंगे और ध्यान से समझेंगे हर एक बात को, बिल्कुल ब्लैंक हो जाना है आपको अभी के लिए। ऐसा समझ लेना है कि आपको Forfeiture के बारे में कुछ भी नहीं पता, सिर्फ इशू को दिमाग में रखना है। Forfeiture मैं आपको समझाऊंगा वन बाय वन जो लाइनें यहाँ पे लिखी हैं उनसे। तो देखो Forfeiture of Shares क्या होता है, ये Forfeiture का मतलब क्या होता है कि अगर कोई भी शेयर होल्डर, जैसे कि मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि एक स्ट्रक्चर होता है, एक स्ट्रक्चर होता है कंपनी का, जो मनी जो मांगती है, जो मनी जो कैपिटल जो कलेक्ट करती है, उसको कलेक्ट करने का शेयर होल्डर से एक स्ट्रक्चर होता है।
वो स्ट्रक्चर अच्छा चले ये ज़रूरी नहीं है। अच्छा चलेगा मतलब है कंपनी एप्लीकेशन के पैसे मांगेगी, अलॉटमेंट के मांगेगी, फर्स्ट कॉल के मांगेगी एंड फाइनल कॉल के मांगेगी। ये सब शेयर होल्डर्स को देने होते हैं, बट हमेशा ऐसा नहीं होता, शेयर होल्डर हमेशा ऐसे पैसे नहीं देते हैं। तो कंपनी के पास क्या ऑप्शन बचता है अगर वो पैसे ना दे तो कंपनी के पास ऑप्शन बचता है कि अगर उसने फर्स्ट कॉल नहीं दी तो उससे एक बार फाइनल कॉल भी मांग ली जाए, और बहुत सारे केसेस में ये मौका नहीं भी दिया जाता, दे भी सकते हैं नहीं भी, according to the company's policy. Okay, तो कई बार ये मौका दिया जाता है कि उससे फाइनल कॉल मांग ली जाए, अगर वो वो भी नहीं देता तो कंपनी के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता। फिर कंपनी क्या करती है, जो उसके शेयर्स, जो कंपनी ने उसको शेयर्स अलॉट करे थे, उन शेयर्स को वो फॉरफिट कर लेती है। फॉरफिट करने का मतलब क्या है, वापस ले लेती है। तो जो भी उसने पैसा पे करा होता है आज तक, वो भी कंपनी रख लेती है और शेयर्स भी रख लेती है, और फिर इन फॉरफिटेड शेयर्स को ही आगे रीसेल करती है। और आपको पता है कि कोई भी यूज्ड चीज़ जो सेकंड हैंड चीज़ होती है वो कम पैसों में बिकती है, तो रीसेल करती है। तो आपको इतनी बात यहाँ पे जो मुझे समझानी है मेन, वो क्या समझानी है, देखो अगर मैं कंपनी की नज़र से देखूँ तो कंपनी के पास कितने टाइप से पैसे आए, आपको सबसे पहले ये समझना है। सबसे पहले पैसा कब आया होगा, जो भी शेयर होल्डर ने पैसे दिए हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए उसने एप्लीकेशन के पैसे दे दिए तो कंपनी को वो पैसा मिल गया होगा। फॉर एग्जांपल मान लीजिए उसने अलॉटमेंट के भी पैसे दे दिए तो कंपनी को वो पैसा भी मिल गया होगा। उसने फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल के पैसे नहीं दिए तो कंपनी को वो पैसा नहीं मिला। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं दो और तीन रुपये ये हैं, ठीक है जी। इसके बाद कंपनी ने उसके शेयर्स फॉरफिट कर लिए, मींस कंपनी की तरफ से उसको कोई भी शेयर नहीं दिए गए, तो कंपनी को बेसिकली दस रुपये का जो शेयर था उसमें से पाँच रुपये मिले, पाँच रुपये नहीं मिले, तो पाँच रुपये अभी तक कंपनी को टोटल अर्निंग हो चुकी है इन शेयर्स के ऊपर। अब कंपनी इन शेयर्स को रीइशू करेगी, फॉर एग्जांपल मान लीजिए आठ रुपये में, तो कंपनी को पहले पाँच रुपये मिले, अभी आठ रुपये मिले, और टोटल कितने हो गए आप देख सकते हैं तेरह रुपये, और दस रुपये का शेयर था जिसके ऊपर कंपनी ने कितने रुपये कमा लिए, तेरह रुपये। तो ये जो तीन रुपये आपको दिख रहे हैं एक्स्ट्रा, इसको हम लोग बोलते हैं तीन रुपये का कंपनी ने प्रॉफिट कमा लिया री इशू के ऊपर। और कंपनी री इशू करती है तो उसको फ़ायदा मोस्ट ऑफ द केसेस में होता है, और कभी-कभी नुकसान भी हो जाता है। तो होपफुली आपको चीज़ें समझ में आ रही है। बस ये इतना ही सिंपल है फॉरफीचर और री इशू का केस। बस अब हमको इसको क्वेश्चंस में ढाल के करना है, ठीक है। ट्वेल्थ वाला ही बेसिक है, बाकी इसमें कुछ ऐसा नया नहीं है जो मैं आपको सिखाऊंगा। अंडर राइटिंग जब शुरू होगा तो हम लोग नया करेंगे। अब देखो यहाँ पे ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं और यहाँ पे जनरल एंट्री लिखी हुई है, लेकिन हम लोग डायरेक्टली अपना क्वेश्चन से स्टार्ट करने की मैं सोच रहा हूँ कि मैं आपको क्वेश्चन से स्टार्ट कराऊँ। देखें एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग कर रहे हैं start. ICC limited forfeited 200 equity shares. देखो इसमें जो क्वेश्चन है ये आपको ध्यान रखना है कि स्टार्ट कहाँ से हो रहा है। बहुत बच्चे वाली बात है, लेकिन आपको दोबारा दोबारा बता रहा हूँ मैं, ट्वेल्थ में भी आपने पढ़ी होंगी, दोबारा भी बता रहा हूँ कि जब भी क्वेश्चन स्टार्ट होगा तो देखना वहाँ पे लिखा है इशूड या फिर फॉरफिटेड। अगर फॉरफिटेड लिखा है तो फिर तो आपको फॉरफिटेड की एंट्री डायरेक्टली करनी है, और अगर इशू लिखा है तो इशू से करनी पड़ेगी। यहाँ पे लिखा है फॉरफिटेड, तो इसने 200 शेयर फॉरफिट कर लिए हैं ऑलरेडी।
ICC limited forfeited 200 equity shares of rupees 10 each fully called up. देखो मैंने आपको पहले भी बताई थी फर्स्ट क्लास में कि कॉल्ड अप, पेड अप, ये सब वर्ड्स का मतलब बहुत ही टिप्स पे होना चाहिए, इसलिए मैंने बहुत ध्यान से समझाया भी था। अभी आपको पता होगा कॉल्ड अप का मतलब क्या है। यहाँ पे दस रुपये फुल्ली कॉल्ड अप हैं for non payment of final call at two per share. These share were originally issued at discount of 10%. Application, allotment and first call money per share 2, 3, 2 respectively were received in time. Give general entry for the forfeiture. अच्छा, अब सबसे पहला क्वेश्चन तो यहाँ पे ये उठता है बच्चों के दिमाग में कि सर शेयर्स तो डिस्काउंट पे इशू हो ही नहीं सकते। जी बिल्कुल सही बोल रहे हैं, शेयर्स डिस्काउंट पे इशू नहीं हो सकते हैं। शेयर्स खाली आ, कुछ स्कीम्स में डिस्काउंट पे इशू करे जा सकते हैं, बट हालांकि ये जब इन्होंने क्वेश्चन ऐसा फ्रेम करा हुआ है, एग्जाम्पल इन्होंने घटिया फ्रेम कर रखा है बुक में आपकी, बट नॉट एन इशू, मेरे ख्याल से थोड़ा सा पुराना होगा एग्जाम्पल। ठीक है जी, ओरिजिनली डिस्काउंट पे इशू करे हैं, जब री इशू करते हैं तो डिस्काउंट दे सकते हैं, बट ओरिजिनली डिस्काउंट पे इशू करे हैं, नो आइडिया नो क्लू। तो हम लोग क्या करते हैं कि इस एग्जाम्पल को लीव आउट कर दो, इसके नीचे वाला एग्जाम्पल आप देखें, इस एग्जाम्पल को लीव आउट कर दो क्योंकि इसका कोई मतलब नहीं बनता। देखो ओरिजिनली डिस्काउंट पे इशू करना इज़ नॉट पॉसिबल, ठीक है। तो आपको भी पता है कि शेयर्स जो है डिस्काउंट पे इशू नहीं कराए जा सकते हैं according to the companies act, but हो सकता है कि इन्होंने जो है ये पुराने हिसाब से अपना क्वेश्चन फ्रेम आउट करा है, बट हम लोग इसको लीव आउट करेंगे क्योंकि हमारे काम का नहीं है क्वेश्चन। ओके जी, तो ये हमारे काम का नहीं है तो हम लोग इसको लीव आउट कर देते हैं। क्या कहते हो? हाँ जी सर, बिल्कुल लीव आउट कर देते हैं। अगर हमको जो चीज़ समझनी हो हम लोग नीचे क्वेश्चन से समझते हैं। देखें, ICC Limited forfeited 500 equity shares of 10 each fully called up which were issued at premium 20%. Premium पे इशू करे जा सकते हैं? यस सर बिल्कुल, प्रीमियम पे इशू कर दो 20% के ऊपर, ठीक है। Amount payable on shares were application के ऊपर दो रुपये, अलॉटमेंट के ऊपर पाँच रुपये और फर्स्ट एंड फाइनल कॉल के ऊपर पाँच रुपये, तो कितने हो गए? बारह रुपये टोटल हो गए। प्रीमियम कितना है आ, आपका? देखो प्रीमियम ट्वेंटी परसेंट है तो दो रुपये का प्रीमियम है, और प्रीमियम कहाँ पे है ये आपको देखना पड़ेगा। अब इनमें से किस पे प्रीमियम होता है? सभी बच्चों को पता है कि अगर कुछ भी नहीं लिखा होता प्रीमियम कहाँ पे माना जाता है? अलॉटमेंट पे माना जाता है। तो अलॉटमेंट पे प्रीमियम माना जाएगा, तो अलॉटमेंट हुई कितने की? तीन रुपये की, थ्री प्लस टू की अलॉटमेंट हुई और टोटल पाँच रुपये की हुई, ठीक है। तो अभी आप क्या करेंगे एंट्री, आपको एंट्री लॉजिकली मैं समझाऊंगा और एंट्री लॉजिकली आपको समझनी भी है। देखें फॉरफिट कितने शेयर्स करे हैं? 500 शेयर करे हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले आपने अगर कुछ भी शेयर फॉरफिट करे हैं तो आपको पूरा का पूरा जो कैपिटल है उसको रिवर्स करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? रिवर्स। पहले आपने जब भी इशू करे होंगे तो क्रेडिट करा होगा कैपिटल को, आपकी कैपिटल बड़ी होगी। अभी आप अपनी कैपिटल को रिवर्स करके ख़त्म करेंगे, कम करेंगे, घटाएंगे, ठीक है। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। यहाँ तक की यहाँ तक की बात समझ में आ जाएगी तो उसके बाद आप समझ जाएंगे कि हम लोग इसको क्या करने वाले हैं, डेबिट करने वाले हैं। जिस तरीके से हमने क्रेडिट करा था उसी तरह से हम लोग डेबिट करेंगे। और यहाँ पे ये जो अमाउंट आपको दिखाई दे रहा है, ये टेन रुपीज़ का जो अमाउंट दिखाई दे रहा है, ये कॉल्ड अप है, ये कॉल्ड अप वाला अमाउंट है, ओके, जितना आपने मांग लिया है।
तो आप हमेशा यहाँ पे 500 मल्टीप्लाई बाय 10 कर रहे हैं विच इज़ कॉल्ड अप, तो यहाँ पे 5000 आ गया। इसके साथ साथ जब आपको प्रीमियम नहीं मिलेगा, जब आपको प्रीमियम नहीं मिलेगा, we have to show only when, जब आपको प्रीमियम नहीं मिलेगा, ठीक है, जब आपको प्रीमियम नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे मुझे कैसे पता चला कि मुझे प्रीमियम नहीं मिला? देखो प्रीमियम था किसके ऊपर सर? प्रीमियम था अलॉटमेंट के ऊपर, और मुझे क्या क्या मिल गया? मुझे खाली एप्लीकेशन मनी मिली है। देखो only application money was paid by the share holders, मतलब क्या है कि शेयर होल्डर ने खाली और खाली एप्लीकेशन मनी दी है, तो मतलब मुझे एप्लीकेशन मनी ओनली मिली है, तो मुझे प्रीमियम नहीं मिला। जब मुझे प्रीमियम नहीं मिलेगा जब ही मैं उसकी एंट्री पास करूंगा। अगर मुझे प्रीमियम मिल जाएगा तो मैं उसकी कोई भी एंट्री पास नहीं करूंगा। ये बात आपको याद रखनी है। अब मुझे प्रीमियम नहीं मिला तो मैं इसलिए इसकी एंट्री पास करूंगा, और मिक्स मत कर देना। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं 500 मल्टीप्लाई बाय 12 कर देते हैं, ये सोचते हुए कि शेयर्स तो 12 रुपए का है। शेयर 12 रुपए का नहीं है, शेयर की नॉमिनल वैल्यू से आपको मल्टीप्लाई यहाँ पे करना है। यहाँ पे इसकी जो नॉमिनल वैल्यू है, जो उसकी फेस वैल्यू है, मैक्सिमम वैल्यू है, उससे ज़्यादा हो ही नहीं सकता, उससे कम ज़रूर हो सकता है। प्रीमियम आपको हमेशा अलग दिखाना है नीचे की तरफ, सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट में, ठीक है, ये रिजर्व है। 500 मल्टीप्लाई बाय 2000 अलग से प्रीमियम के हो गए, तो मतलब उसने 5000 वैसे नहीं दिए और 1000 रुपये प्रीमियम के नहीं दिए। अच्छा, अब आपको यहाँ पे फॉरफिटेड शेयर्स अकाउंट सबसे पहले लिखना है, तो आपको जो एंट्री बनानी है, equity share capital, equity share capital account debit, securities premium reserve account debit to, सबसे पहले आप फॉरफिट वाला करेंगे, टू शेयर्स फॉरफिटेड। फॉरफिटेड में कितना आने वाला अमाउंट? 1000। सर उसने पैसे दे कितने दिए थे, आपको देखना उसने कितने पैसे दे दिए थे, तो आप देखेंगे कि 2 रुपये ही थे एप्लीकेशन के ऊपर और उसने 2 रुपये दे दिए होंगे, पाँच सौ रुपये, पाँच सौ शेयर्स के ऊपर 2 रुपये दे दिए होंगे, तो कितने रुपये उसने दे दिए होंगे? 1000। तो मैंने आपको जैसा बताया कि कंपनी ये 1000 रुपये अपने पास रख लेगी, जब्त कर लेगी, तो 1000 रुपये कंपनी ने अपने पास रखे, बाकी के सारे के सारे पैसे उसने दिए ही नहीं। तो अलॉटमेंट पे 5 रुपये नहीं दिए उसने और फाइनल कॉल के ऊपर 5 रुपये नहीं दिए, तो 2500 और 2500 यहाँ पे 5000 और 6000 और ऊपर भी 6000, 6000 6000 इक्वल। क्या समझ में आया यहाँ पे आपको? यहाँ पे भी ये बात लिखी हुई है कि जब अलॉटमेंट हमने करी थी तो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व हमने क्रेडिट करा था, इसलिए अब हम इसको डेबिट कर रहे हैं, हालांकि ये बात आपको पहले भी पता है। तो ये देखो Forfeiture का नॉर्मल सा क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन जिससे मैंने आपको Forfeiture समझाने की कोशिश करी है। होपफुली आपको Forfeiture समझ में आया हो। आज की क्लास में ना मैंने आपको सबसे पहले Forfeiture ही समझाया पहले 10 मिनट में एक छोटे से क्वेश्चन की मदद से। अगर आपको Forfeiture में कभी भी कोई भी दिक्कत आती है अभी तो मेरे से आप पूछ सकते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर 19 करेंगे आज हम लोग, देखते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 19 में क्या है। A company invited the public to subscribe for 10 lakh, ये 10 लाख भी नहीं है मेरे ख्याल से, 100 लाख इक्विटी शेयर्स हैं, ठीक है, of 100 each at a premium of 10 per share.
पेबल ऑन अलॉटमेंट, ठीक है जी, प्रीमियम दस रुपये है जो कि अलॉटमेंट पे है, इतना हमको भी पता चला है। Payment made to be follows, बीस रुपये एप्लीकेशन पे, चालीस रुपये अलॉटमेंट पे, फर्स्ट कॉल पे तीस और फाइनल कॉल पे बीस रुपये। तो बीस, चालीस, तीस और बीस कितना हो गए देखो आप देखेंगे यहाँ पे तो पाँच चार नौ और दो एक सौ दस रुपये, एक सौ दस में दस रुपये प्रीमियम है जो कि अलॉटमेंट पे ही होगा। तो तीस रुपये की अलॉटमेंट है, इसमें दस रुपये प्रीमियम है, तो दोनों मिला के चालीस हो गया। एप्लीकेशन रिसीप्ट फॉर एक सौ तीस, आपने मांगा सौ का, मिला एक सौ तीस का। ये ओवर सब्सक्रिप्शन का केस है, जैसा कि आप सभी को पता है कि ये कैसा केस है, ओवर सब्सक्रिप्शन का केस है। बहुत सारे बच्चों को ये बात पता है, बहुत सारे बच्चों को नहीं पता। जिनको नहीं पता, याद भी है भूल गए हैं, मैं उनको बता दूं कि शेयर जब हम लोग इशू करते हैं तो एप्लीकेशन ओवर सब्सक्राइब्ड हो सकती है, अंडर सब्सक्राइब्ड हो सकती है। अंडर में नॉर्मल ट्रीटमेंट होता है, जितना आया उतना उतना कर लो, नाइन्टी परसेंट से वो कम नहीं होना चाहिए। ओवर सब्सक्रिप्शन में क्या होता है कि आपको पैसा एडजस्ट करना पड़ता है। अगर आपने किसी से मांगे सौ रुपये हैं और अगर वो आपको दो सौ दे दे, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैं आपसे मंथली पाँच हज़ार रुपये पर मंथ फीस लूँ, ठीक है, और अगर आप मुझे पंद्रह हज़ार दे दें, कितने दे दें, पंद्रह हज़ार, तो मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि आप मेरे से दस हज़ार वापस ले जाइए, मैं कहूँगा दस हज़ार रुपये जो है ना वो आपके और दो महीने के मैंने एडजस्ट कर दिए। क्या कर दिए मैंने, एडजस्ट कर दिए। लेकिन अगर आप मुझे पचास हज़ार दे दें तो भाई साहब क्लास ही छः महीने की है मैक्सिमम, और आप मुझे पचास हज़ार दे दें दस महीने की फ़ीस, तो मैं आपको चार महीने की फ़ीस जो है वो वापस कर दूंगा। ठीक है जी, तो ये यहाँ पे रिफंड भी हो सकता है, एडजस्टमेंट भी हो सकती है, बहुत other things are there in over subscription case. Okay, तो ऐसे शेयर्स के मामले में भी हमको करना है। यहाँ पे क्या लिखा है देखो, एक सौ तीस का मिला है, सौ का हमने मतलब इनवाइट करा था, एक सौ तीस का एप्लीकेशन आया है। Application for बीस लाख शेयर वर रिजेक्टेड, बीस लाख रिजेक्ट कर दिए हमने। तो मतलब अभी आप ना एक ताना बाना बना लेंगे, इसका एक वर्किंग नोट बना लेंगे, बेसिकली एक स्टेटमेंट सी बना लेंगे जिसमें इन सब चीज़ों का हिसाब रखा जाएगा। अभी पढ़ते जाइए बस। इतना रिजेक्ट कर दिया, and allotment was made proportional to the remaining applicants, both the calls were made and all the money were received except the final call on तीन lakh shares which were forfeited after due notice. Later 2 lakh of these forfeited share were reissued at fully paid 95 per share pass journal entries. Question बहुत अच्छा है, प्रो राटा का भी इसमें कहीं ना कहीं सेंस बन जाता है। जिन बच्चों को ट्वेल्थ क्लास में प्रो राटा से डर लगता था, अब नहीं लगने वाला है। प्रो राटा का मतलब बहुत ही आसान होता है। प्रो राटा सबसे ज़्यादा आसान मुझे तो लगता है company accounts में प्रो राटा ही है। मैं चाहता हूँ कि आपकी भी यही सोचो आज से एक हफ्ते बाद, क्योंकि practice makes the person perfect. Okay, चलिए तो सबसे पहले एंट्री जो हम लोग करेंगे वो वन बाय वन देखते हैं। ताना बाना खींचना सबसे पहले आपको एंट्री करने से पहले देखते हैं कि इन्होंने ताना बाना खींचा है या नहीं खींचा है, वर्किंग नोट खींचे हैं नहीं खींचे हैं। तो होपफुली इन्होंने बनाए हुए हैं वर्किंग नोट, लेकिन ये थोड़े से इनकम्प्लीट से हैं। आप चाहें तो एक अच्छा वर्किंग नोट भी बना सकते हैं, अगर हम लोग चाहें तो एक अच्छा वर्किंग नोट बना सकते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में ऐसी कोई नीड नहीं क्योंकि ये क्वेश्चन इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है जहाँ पे हमें इतनी ज़रूरत पड़े। जहाँ पे आपने देखा होगा कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिसमें आपको कैटेगरी दी होती है शेयर होल्डर्स की, वहाँ पे वो डिटेल्ड वर्किंग नोट बनाने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। हालांकि यहाँ पे नहीं है तो हम लोग ऐसे ही काम चला लेते हैं। मैं आने वाले क्वेश्चंस में आपको वो दिखा दूंगा कहीं ना कहीं टेबल बीच में, चाहे तो आप वो भी फॉलो कर सकते हैं, चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं। सबसे पहला काम आपको जो करना है, आपको देखना है कि आपको पैसे मिले कितने हैं। तो सर आपको पैसे मिले बैंक अकाउंट से, इसको ट्रांसफर करेंगे एप्लीकेशन में। जितने भी पैसे मिले हैं सारे ले लो, जितने पैसे मिले मतलब 130 मिले हैं, 130 के ऊपर मिले ना आपको पैसे। और एप्लीकेशन कितने रुपए की थी सर? एप्लीकेशन थी 20 रुपए की, तो पूरे के पूरे ले लो, दो साठ दो साठ, ठीक है जी, पूरा ले लिया। हमने ये नहीं देखा कि हमें 100 ही चाहिए, नहीं, हमने पूरा 130 ले लिया। इसके बाद अब हमने सबसे पहले तो 130 ले लिया, इसके बाद हम लोग एंट्री पास करेंगे। हमारे इक्विटी शेयर एप्लीकेशन में पैसे पड़े कितने हैं, हमारे इक्विटी शेयर एप्लीकेशन में आप चाहें तो इन दोनों एंट्री को कंबाइन भी कर सकते हैं, इन दोनों एंट्री को कंबाइन कर सकते हैं चाहें तो, और ना चाहें तो अलग अलग भी कर सकते हैं। अभी देखो इक्विटी शेयर एप्लीकेशन अकाउंट में अगर मैं ऊपर से ट्रांसफर करूँ तो यहाँ दो साठ पड़े। अगर मैं कंबाइन एंट्री करवाऊँ आपको, देखें मैं आपको कंबाइन एंट्री करा रहा हूँ, ओके, तो देखें अमाउंट कितना पड़ा है, दो साठ, एक सेकेंड जी, तो दो साठ का अमाउंट पड़ा हुआ है यहाँ पे। ये वाली एंट्री अगर आप अलग से ना करें, ये एंट्री नहीं है अलग से, ठीक है। तो देखें आपके पास अभी ऊपर कितने पड़े हैं, दो साठ जितने आए थे पूरे के पूरे पैसे पड़े हैं। इसमें से इक्विटी शेयर कैपिटल में कितने जा सकते हैं सर? हमारे इक्विटी शेयर कैपिटल में सिर्फ 100 के हिसाब से जा सकते हैं 20 रुपये, तो कितने, 2 लाख जा सकते हैं। अलॉटमेंट पे आप एडजस्ट कितना करेंगे उसे अभी छोड़ दीजिए। आपने रिजेक्ट कितना कराई आपको पता है, तो यहाँ पे आप लिख देंगे, यहीं पे ही लिख देंगे to bank account, to bank account कितना रिजेक्ट कर चुके हैं आप सर? हमने रिजेक्ट कर दिया 2 लाख के लिए, तो आप यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय 20 करेंगे, राइट, तो चालीस हज़ार रुपये आपके रिजेक्ट में चले गए। बचे हुए बीस हज़ार रुपये आप अलॉटमेंट पे क्या कर देंगे, एडजस्ट कर देंगे। मतलब जिन लोगों को आज आपने जिन लोगों से 20 रुपये मांगे हैं उनसे आप कहीं ना कहीं कल अलॉटमेंट के पैसे भी तो मांगेंगे। कितने रुपए सर? 40 रुपये। जैसे मान लीजिए आपने किसी से 20 मांगे लेकिन उसने 30 दे दिए, तो जब आप उससे 40 रुपये अगले मांगेंगे तो आप 10 रुपये पहले वाले एडजस्ट करके उससे 30 रुपये ही मांगेंगे। ये बहुत सिंपल सी बात है, आपको समझ में आ चुकी होगी। यहाँ तक हो गया। इसके बाद अलॉटमेंट पे आप 4 लाख रुपए यहाँ पे हैं पूरे, जो जितने भी हैं आप टोटल पूरे मांगेंगे, ठीक है। ये मत सोचना कि किसी ने पहले दे दिया तो ये एडजस्ट कर दे, नहीं, ये एंट्री ड्यू की है। ये एंट्री किसकी है? ड्यू की है। जब हम लोग रिसीव करेंगे तो वो एडजस्टमेंट देखेंगे। यहाँ पे प्रीमियम का पैसा अलग और कैपिटल का पैसा अलग। फिर बैंक में आपको मिलेगा कितना, देखो अभी इन्होंने यहाँ पे कॉल्स इन एरियर नहीं खोला। मैंने आपको लास्ट इन लास्ट क्लास में भी बताया था कि कॉल्स इन एरियर खोलना ना खोलना आपके ऊपर है, अपने ऊपर है, ठीक है जी। अब यहाँ पे कॉल्स इन, वैसे बेसिकली अलॉटमेंट पे कॉल्स इन एरियर है नहीं, देखना पड़ेगा, रुको। अलॉटमेंट पे कॉल्स इन एरियर है नहीं शायद, वेट अ मिनट, नहीं, अलॉटमेंट पे कॉल इन एरियर नहीं है। तो अलॉटमेंट पे पैसा मिलेगा कितना ये हम लोगों को देखना पड़ेगा, एक बार ही देखें।
हमने मांगा कितना सर? चार लाख रुपए मांगा हमने। हमने मांगा कितना बताओ, ड्यू कितना करा? चार लाख, लेकिन मिला तीन अस्सी। सर तीन अस्सी क्यों मिला? क्योंकि बीस हज़ार रुपये का हमने पहले ही पैसा उनसे रिसीव कर लिया एडवांस में, ठीक है जी। तो इसलिए यहाँ पे चार लाख रुपए माइनस बीस हज़ार रुपये तीन अस्सी आएगा। जिन बच्चों को समझ में नहीं आ रहा उनके लिए मैंने स्पेशली लिख दिया, ठीक है जी। अब फर्स्ट कॉल हम लोग ड्यू करेंगे तीन लाख रुपए से जितने की हम लोगों को मांगनी है बेसिकली, लेकिन हम लोगों को फर्स्ट कॉल उतनी की उतनी मिल गई, लेकिन फाइनल कॉल के ऊपर कॉल्स इन एरर हो गया। तो फाइनल कॉल हम लोग ड्यू करेंगे दो लाख से पूरी की पूरी, लेकिन हम लोगों को कॉल्स इन एरर हो जाएंगे छः हज़ार के, वन नाइन्टी फोर ही मिलेगा। ओके जी, क्योंकि क्वेश्चन में बहुत सिंपली तरीके से लिखा हुआ है कि कितने शेयर्स के ऊपर पैसा नहीं मिला। देखें क्वेश्चन में बहुत सिंपल तरीके से लिखा है, तीन लाख शेयर के ऊपर आपको पैसा नहीं मिला। फाइनल कॉल कितने की थी? बीस रुपये की। तीन सौ मल्टीप्लाई बाय बीस कितने रुपये नहीं मिले बताओ सर? बहुत ही सिंपल है ये तो, छः हज़ार नहीं मिले आपको, ठीक है जी, छः हज़ार आपको नहीं मिले, वन नाइन्टी फोर आपको मिल गए, दो लाख टोटल थे। यहाँ तक तो हुई इशू की एंट्री, और इशू तक की एंट्री हुई है बस अभी। अब हम लोगों को Forfeiture की एंट्री करनी है। जो शेयर्स आपने बेसिकली जिनके ऊपर कॉल्स इन एरर था वही आपने फॉरफिट कर लिए, वही आपने क्या कर लिए, फॉरफिट कर लिए। देखें वही आपके तीन लाख शेयर्स आपने फॉरफिट करें, वही तीन लाख शेयर आपने क्या करें, फॉरफिट करें। तो आपको सबसे पहले तो ये याद रखना है कि इसकी नॉमिनल वैल्यू कितनी थी। नॉमिनल वैल्यू से आप मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखेंगे। अच्छा प्रीमियम का पैसा मिल गया नहीं मिल गया? सर प्रीमियम का पैसा मिल गया, क्योंकि प्रीमियम का पैसा अलॉटमेंट पे था। किस पे था? अलॉटमेंट पे। और आपको एप्लीकेशन मिल गई है, अलॉटमेंट मिल गई है, फर्स्ट कॉल मिल गई है, फाइनल कॉल, फाइनल कॉल नहीं मिली आपको। तो आपको कहीं ना कहीं प्रीमियम का पैसा क्या हो गया, मिल गया। तो आप कहीं भी दिखाएंगे ही नहीं प्रीमियम के पैसों को अब, ठीक है। अगर आपको मिल जाता है तो आप उसको कहीं दिखाएंगे ही नहीं। तो यहाँ पे आपने जब ऊपर कॉल्स इन एरर खोला तो यहाँ पे भी आपको क्रेडिट करना पड़ेगा, क्योंकि आपने ऊपर कॉल्स इन एरर को डेबिट करा था। सर ऊपर कहाँ पे? ऊपर यहाँ पे आपने कॉल्स इन एरर को डेबिट करा था, इसलिए आप यहाँ पे भी इसको क्रेडिट करेंगे। देखो ये जो है ना, ये एंट्री Forfeiture वाली है। आपने तीन लाख शेयर सौ रुपये वाले फॉरफिट करे, ठीक है जी, तीस हज़ार रुपये वैल्यू हो गई, और उसमें से उसने पैसा कितना नहीं दिया था, सिर्फ छः हज़ार रुपये। तो आपने पैसे कितने जब्त करे, चौबीस हज़ार। मतलब समझो कि अगर आपने किसी को तीस हज़ार का माल बेचा, वो इंस्टॉलमेंट पे कर रहा था, अभी तक उसने सारी इंस्टॉलमेंट पे कर दी, मान लीजिए कि अभी बस उसके छः हज़ार रुपये रह गए थे, उस छः हज़ार रुपये ना देने की वजह से आपने उसके चौबीस हज़ार जो उसने दे दिए थे वो भी जब्त कर लिए। तो ये चौबीस हज़ार तो आपके पास पूरे के पूरे आ गए, बस आपको छः हज़ार के तो घाटा हुआ। अभी आपको याद रखना है, ठीक है, ये छः हज़ार रुपये का क्या है हमारा, ये लॉस है हमारा छः हज़ार रुपये का। अब हम लोग इसी को रिकवर करने के लिए इसको री इशू करेंगे। हमने री इशू कितने का करा, दो लाख शेयर करें। ये बात भी आपको याद रखनी है कि जो री इशू होते हैं शेयर्स, जो शेयर्स री इशू होते हैं, री इशू जो होते हैं वो सेम हो रहे हैं या डिफरेंट हो रहे हैं, ये भी आपको चीज़ ध्यान रखनी है। सेम डिफरेंट का मतलब क्या है कि सर जितने हमने फॉरफिट करे थे क्या उतने के उतने ही री इशू हो रहे हैं, या जितने हमने फॉरफिट करे थे उससे कुछ अलग री इशू हो रहे हैं। सर इससे फ़र्क क्या पड़ता है, देखो अगर आपने 300 शेयर फॉरफिट करे और उसके ऊपर 6000 का लॉस है और 300 री इशू कर दिया और उसके ऊपर 100 रुपये का प्रॉफिट है, तो आपको यहाँ पे 500 रुपये का घाटा हो गया। आप ऐसे करके माइनस निकाल लेंगे डायरेक्टली। लेकिन अगर ये नंबर अलग अलग होंगे, बेस अलग अलग हो गए, 300 बेस है, अगर ये अलग अलग हो गया तो आप ऐसे लॉस नहीं निकाल पाएंगे, फिर आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा डिवाइड करके, ठीक है। तो देखें यहाँ पे वर्किंग में आ जाए फटाफट, लॉस कैसे निकालेंगे। आपने 3 लाख शेयर इशू फॉरफिट करे थे, 3 लाख के ऊपर आपने चौबीस हज़ार रुपये फॉरफिट करे, तो आप ऐसा समझ लीजिए चौबीस हज़ार रुपये जो है वो 3 लाख के ऊपर आपने फॉरफिट करे हैं। कितने के ऊपर करें? 3 लाख के ऊपर। तो अगर आप यही पैसे 2 लाख के ऊपर डिवाइड करें तो कितने आएंगे? तो सर 16,000 आएंगे। तो आपने अब रीइशू करा, रीइशू करा 85 के ऊपर, कितने के ऊपर? 85 के ऊपर, ओके। तो आपने 200 मल्टीप्लाई बाय 85, 17,000 में करा रीइशू। Forfeiture का यहाँ पे अभी इसको छोड़ दें, ये आपका अभी आंसर निकलेगा, इसे छोड़ दें। कैपिटल में कितना आएगा सर? कैपिटल में उतना आएगा जितने का वो शेयर था, तो 200 मल्टीप्लाई बाय 100, यहाँ पे 100 ही आएगा, यहाँ पे कितना ही आएगा? 100 ही आएगा। देखो बहुत सिंपल सी चीज़ है, आपने 200 रुपये वाला शेयर जो 100 रुपये का था 85 में रीइशू कर दिया, तो कितने रुपए का घाटा झेला यहाँ पे? सबसे पहले तो ये बता दो सर, घाटा जो हमने झेला यहाँ पे 15 रुपये का घाटा झेला, 15 रुपये पर शेयर, 15 रुपये पर शेयर मतलब 200 मल्टीप्लाई बाय 15 कितना हो गया बताओ सर? 3000 रुपये। समझ में आई बात या नहीं आई? हाँ सर, तो ये देखो ना यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इसको ही तो बोला हूँ मैं, 200 मल्टीप्लाई बाय 15। क्या यहाँ तक समझ में आया? हाँ सर बिल्कुल समझ में आया। हमें घाटा कितने का हुआ री इशू पे? सर 3000 का घाटा हो गया हमको, और ये 3000 आप डायरेक्टली भी बैलेंसिंग वगैरह ऐसे करके भी निकाल सकते हैं। अब सर हमको पूरा इस पूरे Forfeiture प्लस री इशू पे घाटा हुआ है, नुकसान हुआ और सॉरी घाटा हुआ या फायदा हुआ, ये कैसे देखें? सर हम लोगों ने पहले मुनाफा कितना कमाया? हमने पहले मुनाफा कमाया पूरे के पूरे 24,000 रुपये, लेकिन क्योंकि हमने सारे शेयर री इशू नहीं करे इसलिए हमने मुनाफे को कन्वर्ट करके निकाला 16,000। हमारा पहले मुनाफा 16,000 हो चुका, अभी हमें घाटा झेलना पड़ा 3,000 का, तो हमें टोटल मुनाफा कितना का हुआ सर? 13,000 रुपये का, और ये 13,000 हमारे कैपिटल रिजर्व में जाएंगे। क्या बात समझ में आई? कहते हैं हाँ जी सर बहुत अच्छे समझ में आ गई। आपके पास लाखों तरीके company accounts को सॉल्व करने के लिए, कंपनी अकाउंट सुपर ईजी बना दूंगा मैं आपके लिए। देखो मैंने आपको आज जो चीज़ें करवाई हैं ये बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने Forfeiture समझाने की कोशिश करी है। होपफुली आपको Forfeiture समझ में आ गया हो, ठीक है। अब मैं अगली क्लास में आपको नए टॉपिक के साथ में स्टार्ट करने की कोशिश करवाऊंगा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको Forfeiture अच्छे से आना चाहिए। होपफुली आपको Forfeiture अच्छे से आया भी हो, मुझे पूरा भरोसा है कि आपको Forfeiture अच्छे से आ गया होगा। अब देखो Forfeiture अच्छे से आ गया ना, तो इसके बाद आपको क्या करना है भाई, अगर Forfeiture अच्छे से आ गया ना तो देखो आप आग लगा दोगे पेपर में। मुझे पता है कि पेपर में बहुत सब चीज़ें जो हैं आसान हो जाएंगी। इलस्ट्रेशन नंबर 20 प्लीज़ कर लेना एक बारी, 20 कर लेना, 20 20।
बीस नंबर इलस्ट्रेशन आपको करनी है, बहुत सिंपल सी इलस्ट्रेशन है, कुछ दम नहीं है इसमें। और देखो इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेंटी दो दो बार दे रखी है बुक में भाई, मिसप्रिंटिंग इतनी है, इतनी इतनी इतनी, कोई लिमिट ही नहीं है। खैर कोई नहीं, शायद ये इलस्ट्रेशन नंबर ट्वेंटी ही दो बार दे रखी है, ट्वेंटी वन है, जो भी आप देख लेना, बस आपको इलस्ट्रेशन ज़रूर एक करनी है मेरे पढ़ाने के बाद, क्योंकि जब भी मैं कॉन्सेप्ट समझाऊँ उसके साथ साथ आप अगर इलस्ट्रेशन कर लो, it will be an icing on the cake, बहुत ही बेटर रहेगा अगर आप इलस्ट्रेशन कर लेते हैं तो। तो मैंने आपको पूरा अपना फंडा क्लियर कर दिया आज Forfeiture का, होपफुली आपको समझ भी आया हो। एक क्वेश्चन कर लेना, अगर कुछ भी दिक्कत आती है तो मेरे साथ आप जुड़े हुए हैं ग्रुप में, होपफुली जुड़ गए होंगे, अगर नहीं जुड़े तो ग्रुप ज्वाइन कर लेना, उसके अंदर आप मेरे से चीज़ें पूछ सकते हैं। ओके, चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं।